तो दोस्तों इंडिया वर्से साउथ अफ्रीका के बीच पहले टेस्ट के तीसरे दिन के पहले सेशन का दोस्तों पूरा रिव्यू लेके हावजी रूँ और इस सेशन में साउथ अफ्रीका के बले बाजों ने साउथ अफ्रीका का वापसी भी करवा दिया है तो दोस्तों मै दों बता दे करें साउथ अफरिका आख्री सेसन में कितना रंबनाय था तो 49 रंपर साउथ अफरीका के तीन विकेश गिर गय था जहां पर गी निलगर 27 रंबना की क्रीश पे मौझूद थे तो वही बहुमा दो रंबना की क्रीश मौझूद थे अब अगर हम बात करें आज के हैं एक सेशन च growers का दोस्तमिया हम बताएं कितना रहुट रहने हैं तो अभी तो अभी तकि साओत अफरीका ने एकसा तीरी पर रहसं बनाए हैं और चार बुकेश्ट गवाए हैं यानि कि साउथ अफ्रिका ने इस सेशन में सिर्फ एक विगेट दवाये हैं और 115 रंग का मजबूत स्कोर बनाया है यानि काफी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं साउथ अफ्रिका के खिलाडी अब आपको हम बताने जाएं इसमें कौन सा खिलाडी कितना रंग बनाया है तो डीन एलगर ने शांदार पचासा जड़ दिया है यानि के बहुत ही अच्छी बैटिंग के खिलाडी कितने रंग बनाया है तो दोनों मिलके 90 रंग जोड़े हैं यानि के एक बहुत ही अच्छी अच्छो सुरवात इसमें इन दोनों ने पार्टनर्सीब करके साउथ अफ्रिका को सिच्वेशन में जाल दिया है अब कुछी रंट पीछे हैं साउथ अफ्रिका इंडिया फे टीम सुर्व के उपर रंण भी बनाने हैं लेकिन देखना होगा दोस्तों कि अगले सेशन बहुत ही इंपॉर्टन्टन रहने वाला है साउथ अफ्रिका की नजरिये फे अगर साउथ अफ्रिका अगर से बारत ठो डूस्तों देखने में बहुत मजयारेगा तो देखना होगा कि इस सेशन में गईतबाज क्या करपा बाते हैं भारती गेधबाज हो सकता जल्दी पक्रहार की साथ अफ्रीका प्किया खड़ी हो सकती है मैं आपको बताता हिक रहूगा तो चलिए दोस्तुल wolltक這個 नीजिव स झाल झाल